हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं। मैं SWAPNIL Tiwari साकार एकेडमी में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम GEOGRAPHY विषय का अध्ययन करना शुरू किए थे, जिसमें हमने सबसे पहला टॉपिक लिया था JALWAYU या CLIMATE. ये JALWAYU के टॉपिक का दूसरा वीडियो है। पहला वीडियो यदि आपने नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं। JALWAYU टॉपिक मैंने पहले भी बताया, जैसा कि अभी मौसम बदल रहा है, बारिश का मौसम आ रहा है, तो JALWAYU ये टॉपिक जितना ही इसके बारे में जानना इंटरेस्टिंग है, रोचक है, हमारे एग्ज़ाम की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है ये, क्योंकि हमारे किसी भी एग्ज़ाम में, चाहे CGPSC हो, VYAPAM हो, UPSC हो, एसएससी हो, रेलवे हो, कोई भी एग्ज़ाम में CLIMATE से रिलेटेड या JALWAYU से रिलेटेड एक नए दो क्वेश्चन आते हैं और ये बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन होते हैं। कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन, इसीलिए हम सारे कॉन्सेप्ट को एकदम बेसिक से बेसिक तरीके से देख रहे हैं। तो इसके पहले वाले वीडियो में हमने वायु और पवनों के बारे में देखा था, वायु पवन में अंतर को समझा था, VAYUDAAB की विभिन्न पेटियां, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के विभिन्न जो बेल्ट हैं, VAYUDAAB के सात क्षेत्र जो पृथ्वी पर हैं, उनके बारे में हमने अध्ययन किया था। क्योंकि हवाएं हमेशा उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर जाती है, क्यों जाती है ये भी हमने समझा था। तो VAYUDAAB के सभी क्षेत्रों को हम देख चुके थे। अब हमें देखना था क्या कि HAWAYE KAISE CHL रही हैं, ठीक है, हवाओं की उत्पत्ति कैसे हो रही है ये तो हम समझ गए। अब वो हवाएं चल कैसे रही हैं, अब वो हवाएं अपनी दिशा कैसे बदल रही हैं, स्थायी पवनें क्या होती है, कितने प्रकार की स्थायी पवनें होती हैं और इन स्थायी पवनों की दिशाएं क्या होती हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को हम देखते हैं, इससे भी ढेर सारे क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। तो चलिए फटाफट फटाफट हम अपने पृथ्वी का एक स्ट्रक्चर बनाते हैं और थोड़ा सा पुरानी चीज़ों को रिकॉल कर लेते हैं, ठीक है। तो ये लगभग थोड़ा गोल हमने बना लिया, ठीक है। तो ये है भाई ज़ीरो डिग्री की भूमध्य रेखा, मैंने बताया था पिछली क्लास में, ठीक है, कि ये जो ज़ीरो डिग्री की भूमध्य रेखा है, इसमें मान लीजिए आप ये दस डिग्री उत्तर और दस डिग्री दक्षिण, दस डिग्री आपका उत्तर और दस डिग्री जो दक्षिण है, ये क्या रहता है भाई, भूमध्य रेखा का क्षेत्र है। यहाँ साल भर सूरज की किरणें लंबवत पड़ती है, तापमान सर्वाधिक होता है, जिसके कारण ये क्या है भाई, निम्न दाब का क्षेत्र होता है, लो प्रेशर बेल्ट होता है। इसके बारे में हम पिछले वीडियो में पूरा डिटेल देख चुके हैं, ठीक। उसी प्रकार हम थोड़ा ऊपर जाएंगे तो यहाँ तीस से लेके पैंतीस डिग्री, तीस से लेके तीस से लेके पैंतीस डिग्री के बीच उत्तरी गोलार्ध में, नॉर्थन हेमिस्फीयर में, और तीस से लेके पैंतीस डिग्री के बीच दक्षिणी गोलार्ध में, साउथर्न हेमिस्फीयर में, यहाँ पर हाई प्रेशर का बेल्ट होता है, ठीक है।
ये दोनों जगह क्या होगा भैया, हाई प्रेशर बेल्ट होगा। हाई प्रेशर बेल्ट क्यों होता है ये भी हम देख चुके हैं पिछले वीडियो में, अभी लास्ट में मैं आपको पूरा एक बार रिकॉल कर दूंगा फिर से, ठीक। उसके बाद यहाँ जो ध्रुवों की अगर हम बात करें तो ध्रुवों में चूंकि तापमान बहुत निम्न होता है, इसीलिए यहाँ पे क्या होता है भाई, लो प्रेशर बेल्ट होता है। ध्रुवों में क्या होता है, लो प्रेशर बेल्ट होता है, ठीक। और ये सॉरी ध्रुवों में क्या होता है भाई, हाई प्रेशर बेल्ट होता है। ध्रुवों में क्या होता है, तापमान निम्न होने के कारण हाई प्रेशर बेल्ट, उच्च VAYUDAAB का क्षेत्र। भाई तापमान निम्न है, ठंडी ज़्यादा है, यानी हवाएं जो है भाई सघन होके नीचे आ रही हैं, दबी हुई है, इसीलिए VAYUDAAB क्या है वहाँ पे ज़्यादा है। और इन दोनों VAYUDAAB के कारण ये इनके बीच में 60 से 65 डिग्री के क्षेत्र के बीच में, कहाँ 60 से 65 डिग्री उत्तरी गोलार्ध में भी और दक्षिणी गोलार्ध में भी, 60 से 65 डिग्री के जो मध्य का क्षेत्र होता है इसमें लो प्रेशर बेल्ट बनता है। इसमें क्या बनता है, लो प्रेशर बेल्ट, ठीक है। अब एक बार इसको हम फिर से समझ लेते हैं कि ये कैसे होता है कि भाई सूर्य की किरणें इधर भूमध्य रेखा से 10 डिग्री उत्तर और 10 डिग्री नीचे एकदम साल भर लंबवत पड़ती है, तापमान सर्वाधिक रहता है, जिसके कारण हवाएं गर्म होती है, उसके कण बिखरते हैं, हल्की होकर फैलने लगती है, ऊपर उठने लगती है, ठीक है। चूँकि हल्की होकर ऊपर उठ रही है, हल्की हो रही है, यानी वायु द का दबाव वहाँ पे नहीं है, इसीलिए यहाँ लो प्रेशर बेल्ट बना। अब जो हवाएं ऊपर उठी है वो आधी उत्तरी गोलार्ध में जाएगी, आधी दक्षिणी गोलार्ध में जाएंगी। ऊपर तापमान ऊंचाई के साथ कम होता जाएगा, क्यों होता है हमने समझा है। ऊंचाई के साथ तापमान कम होगा, हवाएं वापस सघन होगी और नीचे आएंगी। जिस जगह नीचे आएंगी जहां वो दबाव ज़्यादा पैदा करेगी वो 30 से 35 डिग्री का क्षेत्र है, इसीलिए यहाँ पे क्या होता है भाई, उच्च VAYUDAAB का क्षेत्र। इसीलिए ये उष्ण कटिबंध और ये उपोष्ण कटिबंध कहलाता है, ट्रॉपिकल जोन और सब ट्रॉपिकल जोन दोनों गोलार्ध में, ठीक है। उसके बाद यहाँ ध्रुवों में चूंकि तापमान कम रहता है इसीलिए उच्च VAYUDAAB का क्षेत्र होता है, गैसें दब के नीचे रहती है, VAYUDAAB ज़्यादा रहता है। ये दोनों उच्च VAYUDAAB से पवनें इस क्षेत्र में आकर मिलती है और ऊपर उठती है। भाई दो पवनें मिलेंगी तो जुड़ तो जाएंगी नहीं, ऊपर उठेंगी, जमीन के नीचे तो अंदर दब नहीं सकती। तो ये पवनें क्या है भाई, ऊपर उठती है, और यही पवनें ऊपर उठने के कारण ही यहाँ क्या होता है, निम्न VAYUDAAB का क्षेत्र। पिछले वीडियो में हमने देखा है, यहाँ पवनों के ऊपर उठने के कारण निम्न VAYUDAAB का क्षेत्र, यहाँ पवनों के नीचे दबने के कारण निम्न वायु उच्च VAYUDAAB का क्षेत्र, और यहाँ पवनों के फिर से ऊपर उठने के कारण क्या होता है, निम्न VAYUDAAB का क्षेत्र। पवन उठ रही है मतलब निम्न VAYUDAAB का क्षेत्र बन रहा है, पवन दब रही है मतलब उच्च VAYUDAAB का क्षेत्र बन रहा है। क्लियर है?
अब HAWAYE kaise CHLTI HAI? हवाएं उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर चलती हैं, यानी जो हमारी हवाएं हैं कुछ इस प्रकार चलना चाहिए। ये उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB, उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB और ये उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB. वैसे ही यहाँ उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB, हाई प्रेशर बेल्ट से लो प्रेशर बेल्ट और हाई प्रेशर बेल्ट से लो प्रेशर बेल्ट। हवाएं इस प्रकार चलना चाहिए, लेकिन हवाएं सीधी सीधी नहीं चलती, हवाएं अपना मार्ग बदल लेती, दिशा बदल लेती है। कैसे? तो इसका अध्ययन करने वाले वैज्ञानिक का नाम था फेरल। तो फेरल का नियम यहाँ पे लागू होता है। फेरल ने अध्ययन करके यह पता लगाया कि हवाएं उत्तरी गोलार्ध में अपने दाएं मुड़ जाती है। जो हवाएं उत्तरी गोलार्ध नॉर्थन हेमिस्फीयर यानी जीरो डिग्री के ऊपर चलती है वो अपने दाएं राइट साइड मुड़ जाती है, और जो हवाएं दक्षिणी गोलार्ध साउथर्न हेमिस्फीयर में चलती है वो अपने बाएं साइड मुड़ जाती है। मैं लिख देता हूं आपके लिए। फेरल क्या कहते हैं कि जो हवाएं नॉर्थन हेमिस्फीयर, जो हवाएं उत्तरी गोलार्ध, जो हवाएं क्या नॉर्थन हेमिस्फीयर उत्तरी गोलार्ध में चढ़ती है वो अपने राइट साइड दाएं मुड़ जाती है, ठीक है, वो अपने क्या है भाई राइट साइड दाएं मुड़ जाएगी। और जो हवाएं दक्षिणी गोलार्ध में चलती है, साउथर्न हेमिस्फीयर में चलती है, वो अपने लेफ्ट साइड या बाएं मुड़ जाएगी। क्लियर? अब इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि देखिए, सबसे पहले हम इस क्षेत्र की बात करते हैं, भूमध्य रेखा के आसपास का क्षेत्र। यहाँ उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB हवा आ रही है, यहाँ भी उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर आ रही है। तो सबसे पहले हम उत्तरी गोलार्ध को देखते हैं। देखिए ये हवा नीचे आ रही है, दिख रहा है ये वाली जो हवा है लाल रंग से जो मैंने एरो बनाया है, आना इसको ऐसे चाहिए, उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB, लेकिन ये अपना मार्ग बदल लेगी। कैसे? फेरल के नियम के अनुसार जो उत्तरी गोलार्ध में चलेगी वो अपने राइट दाएं मुड़ जाएगी, ठीक है, जो उत्तरी गोलार्ध में चलेगी वो राइट साइड यानी कि क्या दाएं मुड़ जाएगी। अब इसका मुंह नीचे है तो स्वाभाविक है दायां इधर होगा और बायां इधर होगा, राइट साइड इधर होगा और लेफ्ट साइड क्या होगा, इधर होगा, मुंह नीचे यानी कि राइट इधर होगा और लेफ्ट इधर होगा। तो ये हवा क्या होगी, अपने दाएं यानी इसका राइट इधर है, दाएं साइड मुड़ जाएगी। तो ये हवाएं आपका उपोष्ण कटिबंध से उष्ण कटिबंध की ओर कुछ इस प्रकार चलेंगी। क्लियर हुआ? ठीक है। उसी प्रकार, उसी प्रकार यहाँ की जो पवनें हैं, ये जो उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर जा रही है, अब ये उत्तर की ओर जा रही है, ऊपर की ओर जा रही है। दक्षिणी गोलार्ध की पवनें हैं और दक्षिणी गोलार्ध की पवनें क्या होती है भाई, अपने बाएं मुड़ जाती है, अपने लेफ्ट साइड मुड़ जाती है। तो जो ये ऊपर जा रही है यानी अब इसका दायां इधर है और अब बायां इधर है, तो ये अपने लेफ्ट साइड मुड़ जाएंगी, यानी उपोष्ण कटिबंध से उष्ण कटिबंध की ओर पवनें कुछ इस प्रकार से चलेंगी।
क्लियर? तो इस प्रकार आपका 30 डिग्री 35 डिग्री या उपोष्ण कटिबंध और उष्ण कटिबंध के बीच चलने वाली पवनें दोनों गोलार्ध में व्यापारिक पवनें कहलाती है। इन पवनों को ही क्या कहा जाता है? व्यापारिक पवन। ठीक है, यहाँ हम अलग से हम लिख दे रहे हैं, इन्हें ही क्या कहा जाता है भाई? व्यापारिक पवनें या ट्रेड विंड्स। इन्हें ही क्या कहा जाएगा? व्यापारिक पवनें या ट्रेड विंड्स। ठीक है, ट्रेड विंड्स क्या होती है? ट्रेड विंड्स वो स्थायी पवनें हैं। ठीक है, ट्रेड विंड्स कौन सी प्रकार की पवनें हैं? स्थायी पवनें हैं, ये साल भर चलती रहती है। ठीक है, ये अपना मार्ग नहीं बदलती। ट्रेड विंड्स वो स्थायी पवनें हैं जो उत्तरी गोलार्ध में, आप अगर हम दिशा से यहाँ कैलकुलेट करेंगे, सबसे पहला तो ये होना चाहिए ये व्यापारिक पवनें कौन सी है जो उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में कहाँ, उपोष्ण कटिबंध से, कहाँ से? उपोष्ण कटिबंध से उष्ण कटिबंध की ओर चलती है। तो ये क्या कहलाती है भैया? व्यापारिक पवनें, जो उपोष्ण कटिबंध से उष्ण कटिबंध की ओर चलती है। ठीक, अब इसकी उत्तरी गोलार्ध में अलग दिशा होती है। उत्तरी गोलार्ध में क्या है भाई, ये कौन सी दिशा से आ रही है? उत्तर पूर्व से कहाँ जा रही है? दक्षिण पश्चिम। और दक्षिणी गोलार्ध में इधर दक्षिण पूर्व से कहाँ जा रही है? उत्तर पश्चिम। दिशा सिंपल निकाल सकते हैं, एग्जाम में क्वेश्चन आता है ना, व्यापारिक पवनें कहाँ चलती है? तो व्यापारिक पवनें उपोष्ण और उष्ण कटिबंध के बीच चलती है, और उपोष्ण कटिबंध से उष्ण कटिबंध सब ट्रॉपिकल जोन से ट्रॉपिकल जोन की ओर चलती है। दिशा उत्तरी गोलार्ध में आपका उत्तर पूर्व से लेके दक्षिण पश्चिम और दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण पूर्व से लेके उत्तर पश्चिम। क्लियर हुआ व्यापारिक पवनें क्या होता है, ट्रेड विंड्स क्या होता है? चलिए आगे चलते हैं। जिस प्रकार व्यापारिक पवनें हैं उस प्रकार पछुआ पवनें होती है। कैसे? अब देखिए, यहाँ उच्च VAYUDAAB से हवाएं उत्तर ऊपर की ओर जा रही है, सीधा सीधा इसे जाना चाहिए था, लेकिन फिर फेरल के नियम से क्या होगा भैया, अगर उत्तरी गोलार्ध में है तो वो अपने दाएं मुड़ जाएंगी। तो ये जो पवनें ऊपर जा रही है, अब इसका दायां इधर होगा और बायां इधर होगा, तो ये पवनें अब अपने दाएं मुड़ जाएंगी, यानी पवनें कुछ इस प्रकार से चलेंगी। क्लियर हुआ? ये इधर जा रहा था, अब अपने दाएं मुड़ गया, यानी पवनें अब इस प्रकार से चलेंगी। ठीक, वैसे ही दक्षिणी गोलार्ध में क्या होगा, पवनें नीचे जा रही है और जब दक्षिणी गोलार्ध में चलती है तो अपने बाएं मुड़ जाती है। अब इसका मुंह नीचे है तो इसका बायां इधर होगा और दायां इधर होगा, तो ये अपने बाएं कुछ इस प्रकार मुड़ जाएंगी और पवनें ऐसे चलेंगी। ठीक है, तो ये उपोष्ण कटिबंध और शीतो शीतोष्ण कटिबंध या उपध्रुवीय कटिबंध, उपोष्ण कटिबंध या उपध्रुवीय कटिबंध के मध्य चलने वाली पवनें ही क्या कहलाती है, पछुआ पवनें कहलाती है। ठीक है, दूसरी हमारी स्थायी पवनें है कौन सी, पछुआ पवने। दूसरी स्थायी पवने कौन सी है? पछुआ पवने, या इन्हें ही वेस्टर्लीज कहा जाता है। इन्हें ही वेस्टर्लीज या पछुआ पवने कहा जाता है। पछुआ पवने कहाँ चलती है? पछुआ पवने जो है आपका उपोष्ण कटिबंध से, पछुआ पवने जो है उपोष्ण कटिबंध से उपध्रुवीय कटिबंध तक चलती है। उपोष्ण कटिबंध से उपध्रुवीय कटिबंध तक चलती है। दिशा कैसी होती है? उत्तरी गोलार्ध में दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर और दक्षिणी गोलार्ध में उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर चलती है। ये सीधा एग्जाम में क्वेश्चन आता है, दक्षिणी गोलार्ध में पछुआ पवनों की दिशाएं क्या होती है? तो अगर आपको फंडा क्लियर है, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो आप रट्ट से चित्र बना के भी वहां पे देख सकते हैं। दक्षिणी गोलार्ध में पछुआ पवनों की दिशाएं क्या होती है? दक्षिणी गोलार्ध में पछुआ पवनों की दिशा उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर होती है और उत्तरी गोलार्ध में दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर होती है। क्लियर? ठीक, अगली पवनों में हम आते हैं। अगली जो स्थायी पवन है हमारी, ये तो फेरल का नियम तो हम समझ चुके हैं, इसे मैं मिटाल देता हूं। अगली जो स्थायी पवनें हैं तीसरी, ये कहलाती है ध्रुवीय पवनें। ये क्या कहलाती है भैया? ध्रुवीय पवनें, पोलर विंड्स। ठीक है, स्वाभाविक है ध्रुवों से चलना शुरू हो रही होंगी ये। तो जैसे ही उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर हवा को सीधा आना चाहिए, पर हवा तो अपना मार्ग बदल लेगी। फेरल क्या कहता है कि फेरल का नियम ये कहता है कि हवाएं जो उत्तरी गोलार्ध में है वो आपका अपने दाएं मुड़ जाएगी। तो भाई इसका बायां इधर होगा, दायां इधर होगा, क्योंकि मुंह नीचे है। ठीक है, तो ये अपने दाएं मुड़ जाएंगी, यानी ये कुछ इस प्रकार चलने लगेंगी। क्लियर? तो यही कहलाएंगी ध्रुवीय पवनें। सेम दक्षिणी गोलार्ध में, दक्षिणी गोलार्ध में यदि पवनें चल रही है तो क्या है, वो अपने बाएं लेफ्ट साइड मुड़ जाती है। तो ये जो पवनें ऊपर जा रही है वो अपने लेफ्ट साइड मुड़ जाएंगी, यानी ये पवनें कुछ इस प्रकार चलने लगेंगी। तो ये जो उपध्रुवीय और ध्रुवीय कटिबंध के बीच चलने वाली पवनें हैं, इसे ही कहा जाता है ध्रुवीय पवनें। तो ध्रुवीय पवनें कहाँ चलती है? ध्रुवीय पवनें जो ध्रुवों से, जो ध्रुवों से उपध्रुवीय कटिबंध तक चलती है, जो ध्रुवों से उपध्रुवीय कटिबंध पर चलती है, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, ध्रुवीय कटिबंध, ए, ध्रुवीय पवने कहा जाता है। ये भी एक स्थायी पवन है। तो तीन प्रकार की मुख्य रूप से स्थायी पवनें होती है। ये परमानेंट विंड्स है जो साल भर चलती रहती है, अपना मार्ग नहीं बदलती है। ये किसी विशेष परिस्थिति में अनुपस्थित हो सकती है, लेकिन कहाँ होती है, कैसे होती है, वो हम देखेंगे, वो और इंटरेस्टिंग है, वो आने वाले वीडियोस में हम देखेंगे। अभी केवल हमको इनकी परमानेंट जो कंडीशन है, परमानेंट सिचुएशन है, इसे ही समझना है। चूँकि इनकी जो सिचुएशन है फिक्स है, इसीलिए इन्हें स्थायी पवनें कहा जाता है। तीन प्रकार की स्थायी पवनें होते हैं, फिर से मैं आपके लिए रिपीट कर दे रहा हूँ। पहला होता है व्यापारिक पवनें। व्यापारिक पवनें कहाँ से कहाँ चलती है? व्यापारिक पवनें उष्ण कटिबंध, सॉरी उपोष्ण कटिबंध, सब ट्रॉपिकल जोन से उष्ण कटिबंध ट्रॉपिकल जोन की ओर चलती है, है ना। यानी 30-35 डिग्री वाले क्षेत्र से ये 0 डिग्री क्षेत्र वाले के बीच चलती है, उत्तरी गोलार्ध में भी और दक्षिणी गोलार्ध में भी। उत्तरी गोलार्ध में इनकी दिशा उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम होती है, ठीक, और दक्षिणी गोलार्ध में व्यापारिक पवनों की दिशा दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर होती है, ठीक है। तो दिशा तो हम चित्र बना के भी निकाल सकते हैं। दूसरी होती है आपकी पछुआ पवनें या Westerlies. देखिए व्यापारिक पवनों को ईस्टर्लीज भी कहा जाता है, ट्रेड विंड्स भी कहा जाता है। दूसरी होती है पछुआ पवनें या Westerlies. पछुआ पवनें चूंकि पश्चिम दिशा से चल रही हैं, पछुआ पवनें देखिए इधर की दिशा पश्चिम है, इधर की पूर्व है। इन्हें पूर्वी पवन क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इधर की पूर्व है, इधर पश्चिम है, तो ये पूर्व से चल रही है इसलिए पूर्वी पवन, और ये आपका पश्चिम से चल रही है इसीलिए पछुआ या पश्चिमी पवन भी इसे कहते हैं। तो ऐसी पवनें जो उपोष्ण कटिबंध से उपध्रुवीय कटिबंध, सब ट्रॉपिकल जोन से सब पोलर जोन के बीच चलती है, उसे ही पछुआ पवनें कहते हैं, ठीक। पछुआ पवनों की दिशा उत्तरी गोलार्ध में दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व और दक्षिणी गोलार्ध में उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर होती है, ठीक है। तीसरा है आपका ध्रुवीय पवनें जो ध्रुवों से उपध्रुवीय कटिबंध की ओर चलती है। उत्तरी गोलार्ध में इनकी दिशा एज it is व्यापारिक पवनों की तरह होती है। कहाँ? उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम, और दक्षिणी गोलार्ध में होता है दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम। क्लियर हो रहा है? तो ये कहलाती है आपकी क्या? स्थायी पवनें। तीन प्रकार की स्थायी पवनें। एक चौथी पवनें हैं जेट पवनें, वो भी एक प्रकार की स्थायी पवन होती है, लेकिन जेट पवनों के बारे में हम अगली क्लास में देखेंगे, ठीक है। इसके अलावा देखिए जो ये आपकी पछुआ पवनें हैं जो 35 डिग्री से लेके आपका 60 डिग्री के बीच चल रही है, ठीक। तो देखिए जो ये उत्तरी गोलार्ध वाला हिस्सा है, एक क्वेश्चन आता है ना इंपॉर्टेंट, उत्तरी गोलार्ध वाला जो हिस्सा है यहाँ भूभाग की अधिकता है, जमीनों की अधिकता है, लेकिन जो दक्षिणी गोलार्ध वाला हिस्सा है वहाँ भूभाग की अधिकता नहीं है। पृथ्वी का अगर आप स्ट्रक्चर देखेंगे, ग्लोब को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा उत्तरी गोलार्ध में भूभाग की अधिकता है, पूरा एशिया महाद्वीप है, पूरा इधर आपका यूरोप है, फिर इधर आपका आपका उत्तरी अमेरिका महाद्वीप है, मतलब ज़मीन का बहुत बड़ा हिस्सा है। लेकिन दक्षिणी गोलार्ध में ज़मीन का उतना बड़ा हिस्सा नहीं है।
तो स्वाभाविक है ज़मीन या कोई भूभाग हवा के मार्ग में रहेगा तो हवा के मार्ग में अवरोध पैदा करेगा, हवाएं वहाँ इधर उधर तितिर बितिर हो जाएंगी, फैलेंगी, टकरा के दूसरी जगह रिफ्लेक्ट होंगी, उनकी गति कम होगी। लेकिन अगर समुद्र ही लगातार है, भूभाग कम है, तो वहाँ हवाओं की गति बढ़ेगी और बढ़ती रहेगी, ठीक। तो इसीलिए 40 से 60 डिग्री के बीच दक्षिणी गोलार्ध में बहुत तेज पछुआ पवनें चलती है। केवल पछुआ पवने के लिए ना, केवल Westerlies के लिए। कहाँ? यहाँ दक्षिणी गोलार्ध में, ठीक है। तो दक्षिणी गोलार्ध में बहुत तेज पछुआ पवनें चलती है, जिन्हें 40 डिग्री में चलने वाली पवनों को प्रचंड चालीसा, 50 डिग्री में चलने वाली पवनों को भयंकर पचासा और 60 डिग्री में चलने वाली पवनों को चीखता साठा कहा जाता है। याद रहेगा, एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि प्रचंड चालीसा, भयंकर पचासा और चीखता साटा क्या है, क्या है? तो भाई ये तो नया यदि हम सुनेंगे तो ये तो हनुमान चालीसा टाइप कुछ लग रहा है, ऐसी कुछ होगा। नहीं, ऐसा नहीं है, ये पवने हैं। कौन सी पवने हैं? पछुआ पवने हैं। कौन सी पवने हैं? पछुआ पवने। कहाँ चलती है? केवल दक्षिणी गोलार्ध में 30 से 60 डिग्री के बीच, जैसा कि नाम है चालीसा, पचासा और साठा। तो प्रचंड चालीसा यहाँ 40 डिग्री पे, भयंकर पचासा यहीं पे 50 डिग्री पे, और चीखता साटा यहीं पे। क्या है ये? दक्षिणी गोलार्ध की पछुआ पवने। बहुत तेज चल रही है, इसीलिए इसका इस प्रकार का नाम रखा गया है। याद रहेगा, ठीक। तो चलिए अगली क्लास में हम अब देखेंगे, एक तो जेट स्ट्रीम के बारे में देखेंगे, जेट स्ट्रीम क्या होता है, कैसे चलती है, कैसे बनती है, और वायु कोश के बारे में देखेंगे। वायु कोश के बारे में जब हम अध्ययन करेंगे तभी हमें पता चलेगा कि जेट पवनें क्या होती है, ठीक। उसके साथ ही हम देखेंगे विभिन्न प्रकार के समीर क्या होते हैं और विभिन्न प्रकार के स्थानीय पवनें क्या हैं और वो कौन सा प्रभाव पैदा करती है। जैसे कि एग्जाम्पल हम बता रहे हैं कि भारत में चलने वाली एक स्थानीय पवन, लोकल विंड है लू। लू जो है भैया गर्मी में गर्म पवन है, गर्म शुष्क पवन है, जिसके कारण बहुत गर्म लगती है, लू लग जाता है, बीमार पड़ जाते हैं, टेम्परेचर डिफरेंस के कारण ऐसा होता है। वो भी हम चर्चा करेंगे क्यों होता है, कैसे होता है, ठीक है। तो ऐसे बहुत सी दुनिया भर की स्थानीय पवनें हैं जिसके बारे में हम आने वाले वीडियोज़ में देखेंगे। तो अगली क्लास का हमारा टॉपिक रहेगा विभिन्न वायु कोश या और जेट पवनें। तो चलिए हम अगली क्लास में मिलते हैं, तब तक आप इसे बढ़िया से नोट डाउन कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं, आप इसे अच्छे से पढ़ें। आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों से शेयर करें और अपना रिव्यू हमें कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताएं। इसके साथ ही आप GEOGRAPHY सब्जेक्ट यदि पूरा पढ़ना चाहते हैं तो हमारे पास 60 वीडियोस का एक कोर्स अवेलेबल है। मैंने ही क्लासेस ली हैं सारी, तो आप GEOGRAPHY की यदि क्लास सेपरेटली भी करना चाहते हैं तो ऑनलाइन माध्यम में SAKAR ACADEMY के एंड्रॉयड एप्लीकेशन के थ्रू कर सकते हैं। इसके अलावा जनरल स्टडीज़ के किसी भी सब्जेक्ट की यदि आप सेपरेट क्लास करना चाहते हैं तो वह भी अवेलेबल है। साथ ही CGPSC प्री और मेंस के ऑनलाइन कोर्स 40 से 60% की डिस्काउंट के साथ भी SAKAR ACADEMY के एंड्रॉयड एप्लीकेशन पर उपलब्ध है। तो इसके साथ ही आज की वीडियो को मैं आराम देता हूँ। तब तक आप घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। Thank you.